Hey guys, how are you all? I hope you all are fine. और दोस्तों स्वागत है आपका इस न्यू लेसन में। आज हम इस Video में बात करेंगे Active&Passive के पार्ट टू के बारे में। पार्ट वन के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है, उम्मीद करता हूँ आपको सब याद होगा, सब पता होगा। फिर भी थोड़ा सा एक छोटा सा रिकैप मैं आपको देता हूँ। आज हम बेसिकली सेंटेंस बनाना सीखेंगे। पार्ट वन में हमने कंसेप्ट सीखा था और कुछ बेसिक सेंटेंस सीखे थे, आज उसी के बेस पर हम लोग देखेंगे। तो मैं चाहूँगा अगर अब तक आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा तो पहले पार्ट वन देखो। पार्ट वन देखने के बाद आप यहाँ पर आइए, तब आपको अच्छा समझ में आएगा। तो उसी को हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं, देखते हैं क्या क्या बातें हैं। छोटा सा रिकैप देना चाहूँगा मैं आपको कि हमने वहाँ पे क्या क्या सीखा था। सबसे पहले आप याद रखिएगा, मैंने जो आपको बताया था वो ये था कि वर्क बी डन क्या होता है। वर्क बी डन के बारे में मैंने बात करी थी। जब भी दोस्तों हम Passive की बात करते हैं, जब हम Passive की बोलते हैं कि हमें Passive बोलना है, तो उसका एक कंसेप्ट होता है सीखने के लिए। उस कंसेप्ट का नाम है वर्क बी डन। तो अगर आपको कभी भी Passive बनाना है तो सबसे पहले आप वर्क लेके आएंगे, उसके बाद आप बी लेके आएंगे और लास्ट में आप लोग उस वर्ब जो आपका वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म लाएंगे। समझ में आई बात? जैसे कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, जैसे यहाँ देखिए, जैसे मुझे बोलना है दिवाली सेलिब्रेट हो रही है, Diwali is being celebrated, that I have taught you in part one, right. Diwali celebrate हो गई है, दिवाली हैज़ बीन सेलिब्रेटेड। एक बार मैं बता दूं अगर किसी को कोई कन्फ्यूजन हो तो, यहाँ पर दिवाली जो है वो आपका वर्क है, बी आपका ये दिख रहा होगा आपको, बी आ रहा है और सेलिब्रेटेड डन है, तो दिवाली बी सेलिब्रेटेड। क्योंकि काम चल रहा है तो आपको पता है जब काम चल रहा होता है तो इज एम आर या वॉज वर लगाते हैं, प्रेजेंट में इज एम आर होगा, तो दिवाली इज और इसके बाद बी आ रहा है तो बीइंग हो जाएगा, Diwali is being celebrated, Diwali has been celebrated, Diwali celebrate होगी, दिवाली विल बी सेलिब्रेटेड। कपड़े धोए जाए धोए जा रहे हैं, clothes were being washed. Science पढ़ाई जाएगी, science will be taught tomorrow. तो this thing we have done. चाय बन गई है, टी हैज़ बीन प्रिपेयर्ड। सब बातें ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब हम आज आगे की थोड़ी सी बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखना कि जो प्रेजेंट के सेंटेंस होता है उसकी बात हम सबसे पहले करेंगे। प्रेजेंट में क्या होगा, जैसे मान लो मुझे बोलना है हिंदी बोली जाती है। यहाँ पर एक बात समझिए, सबसे एक मैं आपको बात बताता हूँ, यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान देना। देखिए आपको मैंने पीछे बताया हुआ है कि जब भी हम बात करते हैं किसकी, वाइट वाले ले लेते हैं, जब हम बात करते हैं बी की, suppose I am talking about be, तो जब मैं बी की बात करूंगा तो बी की प्रेजेंट में फॉर्म्स होती हैं। अगर मैं बी की बात करूँ तो बी की प्रेजेंट में फॉर्म होती है इज एम आर।
ये मैं बता चुका हूँ बाय the way, बी जब मैंने पढ़ाया तब मैंने आपको बताया था। और दूसरा अगर हम बात करें बी की, तो बी की पास्ट फॉर्म होती है वॉज वर। तो ये फॉर्म्स भी यहाँ पर यूज़ होंगी। तो या तो आप बी का यूज़ करें या फिर इनकी फॉर्म्स का यूज़ करें। तो यानी कि अगर आप मान लो मैं कहीं पर इज एम आर यूज़ कर रहा हूँ प्रेजेंट में, तो मैं वहाँ बी का यूज़ नहीं करूँ। ये बात आप याद रखना, इस तरीके के सेंटेंस बनते हैं। तो अब इसी के बेस पर हम लोग सेंटेंस बना के देखते हैं। यहाँ पर है वर्क बी डन। अब मुझे बोलना है प्रेजेंट में, प्रेजेंट में बी की फॉर्म आएगी, बी नहीं आएगा, याद रखना। हिंदी बोली जाती है, तो यहाँ पर वर्क हमारा हो गया हिंदी, बी यहाँ आ गया हमारा इसकी तरह, और डन हो गया spoken. Hindi is spoken, Hindi बोली जाती है, Hindi is spoken. North India में हिंदी बोली जाती है, in North India Hindi is spoken. मुझे बुलाया जाता है, I am called. आई यहाँ पर हमारा वर्क हो गया, याद रखना यहाँ पर I work बन रहा है, खुद मुझ पर ही काम हो रहा है। I am called in trouble, जब भी परेशानी होती है मुझे बुलाया जाता है, I am called in trouble. यहाँ देखो इंग्लिश पढ़ाई गई थी, तो यहाँ पर वर्क हमारा इंग्लिश हो गया और बी की पास्ट फॉर्म आ गई वॉज, और डन के हो गई taught. English was taught yesterday. किसने पढ़ाया ये मैटर नहीं करता, बस याद रखना पढ़ाई गई थी। पोंगल सेलिब्रेट होता है, Pongal is celebrated in Tamil Nadu. इस तरह सब सेंटेंस को बना सकते हैं। कुछ और इसके एग्जाम्पल मैं आपको लेके बताता हूँ। जैसे अगर मैं चाहूँ या आप चाहें तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर इनकी जगह पे क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जैसे कि क्या खाना पक रहा है, इज फूड बीइंग प्रिपेयर्ड, क्या बनेगा, is food being prepared. Answer आएगा हाँ बन रहा है, फूड इज बीइंग प्रिपेयर्ड। अगर मना करेंगे तो food is not being prepared. क्या बन रहा है, व्हाट इज बीइंग कुक्ड। यहाँ पर आप कुक की जगह प्रिपेयर लगा सकते हैं, क्योंकि पुराने पुराने ज़माने में हम लोग कुक यूज़ करते थे पकाने के लिए, क्योंकि तब सिर्फ पकाते थे। लेकिन अब तो क्या करते हैं हम लोग, अब तो सब चीज़ें अपने आप ही मतलब उसको बनाते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो ये बन जाएगा फूड इज बीइंग कुक्ड। तो what is being cooked, nothing is being cooked, कुछ भी नहीं पक रहा है। आई बात समझ में? सेंटेंस और बनाते हैं। अब हम क्वेश्चन वर्ड लेके आते हैं। जैसे मान लो मुझे बोलना है कि यूएसए किसको भेजा जा रहा है, कौन भेज रहा है मैटर नहीं करता, जा कौन रहा है ये मैटर करता है। तो ये बनेगा who is being sent to USA. तो यहाँ पर बी आ गया आपका, डन आ गया, थर्ड फॉर्म आ गई, who is being sent to USA. मुझे भेजा जा रहा है I am being sent. अगर ही को होता तो he is being sent, she को तो she is being sent to USA. What is being done, क्या हो रहा है, व्हाट इज बीइंग डन। तो क्या हो रहा है, Passive पढ़ाए जा रहे हैं, Passive इज बीइंग टॉट। क्या बनाएंगे आप, Passive इज बीइंग टॉट। तो दोस्तों इस तरीके से आप बड़े ही आसानी से Passive बना सकते हैं। बस याद रखना है वर्क, उसके बाद बी और उसके बाद डन।
बाकी कंसेप्ट वही पुराने हैं, डू डस के कंसेप्ट आप सभी को पता है क्या होते हैं, सभी आप सभी जानते हैं, तो वो सब चीज़ें वही हैं। क्वेश्चन वर्ड आप सभी जानते हैं, हु का यूज़, व्हाट, व्हेन सब पढ़ा दिया है मैंने, बस कंसेप्ट वर्क भी डन आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए, तो ये बात रही इसकी। अब कुछ और बेसिक एक बात मैं आपको बताता हूँ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब तक मैंने आपको Passive बता दिया, बेसिक हमने सीख लिया। हमने क्या क्या देखा, हमने देखा Passive के सेंटेंस आईएनजी में कैसे बनते हैं, हमने देखा हैज़ और हैव के साथ Passive कैसे बनता है, हमने बात करी विल के साथ Passive कैसे बनता है, हमने देखा प्रेजेंट और पास्ट में जो is am are was were कैसे बनता है, और हमने देखा क्वेश्चन वर्ड कैसे कैसे बनता है। इन सबको अगर आप एक बार देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपको Passive बोलना आ गया है। दोस्तों ये था Passive का पार्ट टू। उम्मीद है आपको Passive क्लियर होगा। अगर आपको थोड़ा सा डाउट है तो एक बार पार्ट वन देखना, अगर नहीं देखा है तो। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आपको पता है वीडियो को आपको लाइक करना है। आपका ही चैनल है, आपके लिए ही वीडियोज़ आते हैं। आपके जो भी दोस्त हैं उनके संग शेयर कर दो, उन्हें भी बता दो कि how you are learning English here. और Passive के सेंटेंस जितना ज़्यादा हो सके उतना बनाइए। मैं कभी कुछ आपको बनाने को नहीं देता सेंटेंस, क्योंकि मैं चा, मैं चाहता हूँ कि आप खुद उसको प्रैक्टिकली यूज़ करें, because I personally believe without speaking you can not learn spoken English. You have to speak. Comment में तो आप लिख देंगे, लेकिन आपको बोलना खुद पड़ेगा। कोई डाउट हो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। That's all about this video. Thank you so much, take care.